राज्य सरकार ने सात तारीख से धार्मिक स्थलों को खोलने का आदेश जारी कर दिया है। तमाम देवी देवताओं के दरबार भक्तों के लिए खोल दिए जाएंगे, लेकिन जिला प्रशासन ने आदेश जारी कर दीक्षाभूमि में इस साल होने वाले धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस समारोह पर रोक लगा दी है। ऐसे में नागरिकों के मन में सवाल उठ रहे हैं कि जब धार्मिक स्थल शुरू हो गए हैं तो दीक्षाभूमि को क्यों बंद रखा जा रहा है।
दीक्षा भूमि को लेकर जिला प्रशासन के आदेश से बौद्ध समुदाय में काफी नाराजगी है। उनका कहना है कि कोविड काल में दो साल तक दीक्षा भूमि में किसी तरह का कोई आयोजन नहीं हुआ, लेकिन अभी स्थिति सामान्य है, जिसे देखते हुए धार्मिक स्थलों को खोला जा रहा है। तो केवल धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस मनाने पर ही प्रतिबंध क्यों लगाया गया है? अनिकेत कुत्तरमारे ने कहा कि ज्यादा भीड़ न हो, इसके लिए अगर धार्मिक आयोजनों पर रोक लगाई जा रही है तो Nagpur में कई जगहों पर गरबा के सामाजिक कार्यकर्ता मिलिंद खैरकर ने कहा कि कुंभ मेला हो सकता है तो धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस क्यों नहीं? समता सैनिक दल के आयोजन की अनुमति कैसे दी गई है? समता सैनिक दल के नरेश वहाने ने कहा कि धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस के मुख्य समारोह को रद्द कर दिया, यह ठीक है, लेकिन उस दिन दीक्षा भूमि पर आने वाले लोगों को नहीं रोकना चाहिए। कोविड नियमों का पालन करते हुए उन्हें अंदर जाने की अनुमति देनी चाहिए। उस दिन दीक्षा भूमि को बंद न करें।